नमस्कार दोस्तों, Lead India Lawassociates के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कोर्ट मैरिज के लिए पेरेंट्स से बात करने का क्या यह सही समय है। आपके दिमाग में हर वक्त यह घूम रहा होता होगा कि क्या आज मैं अपने पेरेंट्स से बात कर लूं कोर्ट मैरिज के बारे में। अगर आपके दिमाग में ऐसी चीज़ें घूम रही है और आपको समझ नहीं आ रहा है तो आपको इस वीडियो को ज़रूर देख लेना चाहिए। इसमें मैं आपको पांच स्टेप बताऊंगा और उन पांच स्टेप्स के बेसिस पे आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको अपने पेरेंट्स से कोर्ट मैरिज के लिए कब बात करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो यह है कि आप लीगल सब्जेक्ट्स पे अनेक वीडियोस को देखते हैं, आप उसको ज़रूर देखिए। और जो आपसे जुड़ा हुआ विषय नहीं है, जैसे बेल हो गया, जैसे आप हाई कोर्ट का हो गया या चेक बाउंस पे हो गया, विमेंस राइट के बारे में हो गया, उस पर भी ज़रूर देखिए, उससे ज़्यादा नॉलेज आपको बढ़ेगा और आप किसी की भी सहायता कर सकते हैं। इस टॉपिक की अगर मैं बात करूं कि आप कैसे, आप किन परिस्थितियों में यह डिसाइड करें कि आपको अपने पेरेंट्स से बात करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो पांच पॉइंट्स हैं। सबसे पहला पॉइंट, तो सबसे पहला पॉइंट है कि अपनी परिस्थितियों का ठीक से आकलन करें। आप, आप किसी व्यक्ति के साथ में, कोई लड़का या लड़की, आप उसके साथ आप अब लव अफेयर में हैं, आप उसको बहुत प्यार करते हैं और आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपको अपने पेरेंट्स से बात करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहला चीज़ तो ये कि परिस्थितियों का ठीक से आकलन करें। परिस्थितियों के ठीक से आकलन करने में क्या है, अगर मान लीजिए कि आप बारहवीं में पढ़ रहे हैं या ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में हैं और अभी आपके ऊपर भी दो भाई बहन हैं और आपको लगता है कि भाई आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और लड़की के घर वाले जिद कर रहे हैं उसको जल्दी शादी कराने के लिए, और आपने जल्दबाजी में आकलन नहीं किया और अपनी माँ को, अपने पिताजी को जाकर के इस स्थिति के बारे में बताया, या आपने सोचा कि आप अपने घर में अपने भाई को या बहन को बता रहे हैं इस बारे में ताकि धीरे-धीरे अवेयर रहें, और उसको ठीक तरीके से नहीं प्रेजेंट कर रहे हैं अपनी परिस्थितियों का आकलन किए बगैर, तो हो सकता है कि आपके लिए नुकसान हो जाए और कोई आपकी बात को ठीक से समझ ही ना पाए। तो पहला चीज़ इस मामले में यह करना है, परिस्थिति का आकलन ठीक से कीजिए। जब आपको लगे कि यह सही समय है बात करने के लिए, जिसमें आपका एजुकेशन, घर का माहौल, सब कुछ एक, एक सही सिस्टमेटिक तरीके से है, उसी टाइम पे आपको अपने घर में बात करना है। दूसरा चीज़ है कि केवल भावनात्मक तरीके से ना सोचें। देखिए, जब आप अपने पेरेंट्स से बात करेंगे तो पेरेंट्स आपकी भावनाओं के हिसाब से नहीं सोचेंगे, पेरेंट्स सोचेंगे व्यवहारिकता के हिसाब से। व्यवहारिकता क्या है कि आपकी जिससे शादी होगी आप खुश रह पाओगे नहीं रह पाओगे। दूसरा चीज़ ये है कि आपका एजुकेशन क्या है, उनका एजुकेशन क्या है, आपका लेवल क्या है फिनांशियल, उनका लेवल क्या है फिनांशियल। इन सभी चीज़ों के बारे में ठीक तरीके से आपको विचार करना है। और जो प्लस पॉइंट है, जो कि पेरेंट्स भी ढूंढ रहे होंगे आपके लिए, अगर वो पार्टनर ढूंढ रहे हैं, तो आपको उन्हीं प्लस पॉइंट को ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट करना चाहिए, उन्हीं चीज़ों को देखना चाहिए। केवल भावनात्मक तरीके से बोलेंगे कि वो बहुत अच्छा है, बढ़िया है, वो मुझे समझता है या समझती है, अगर ऐसी बातें करेंगे तो पेरेंट्स ज़्यादा कन्विंस नहीं हो पाएंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब पार्टनर के बारे में बताएं तो सीधे शादी के लिए ना कहें। कई बार ऐसा होता है कि आपको एक ऐसे ऐसे जोन में होते हैं इस समय जब आपको पता ही नहीं चलता कि क्या बोलना है, क्या कहना है। मैंने इसीलिए यह वीडियो बनाया था कि आपको सही तरीके से गाइडेंस मिल जाए। तो आप जब कभी भी अपने पार्टनर के बारे में अपने माँ बाप से बात कर रहे हैं तो शादी के बारे में सीधे बात ना करें। आपको एक ऑप्शन देना चाहिए, बोलना चाहिए कि ये पार्टनर है, मेरी जान पहचान है, मेरी दोस्ती है, आप एक बार इससे मिल लें, मिल के देख लें कि ये ठीक है या नहीं ठीक है, और जो आपका विचार बने उसके हिसाब से आप जैसा बोलेंगे वैसा करने को तैयार हैं। और ये जब आप करेंगे तो पार्टनर आपके माँ बाप में भी एक कॉन्फिडेंस आएगा और वो उस कॉन्फिडेंस के आधार पे आपको सही सलाह भी दे पाएंगे। चौथा पॉइंट है कि माँ बाप के सलाह पर भी विचार करें। अगर आपके माँ बाप कुछ भी सलाह दे रहे हैं, मैं कह रहा हूँ जाति धर्म को छोड़ करके अगर कुछ और सलाह दे रहे हैं तो आपको ज़रूर उस पर विचार करना चाहिए। हालांकि जाति और धर्म पर भी विचार करना चाहिए, लेकिन वो पूरी तरह से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि इंडिविजुअल की चॉइस है कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं, किसके साथ नहीं रहना चाहते हैं। तो मैं तो एज ए एडवोकेट कानून के साथ चलूँगा और कानून की बात करूंगा कि कानून ये कहता है कि आप किसी के साथ शादी कर सकते हैं, लेकिन अगर माँ बाप आपको कुछ भी सलाह दे रहे हैं तो उस पर भी विचार करें। और फिफ्थ, लास्ट में अगर लगता है कि माँ बाप आपकी बात मान ही नहीं रहे और आपको कोर्ट मैरिज करना पड़ेगा तो कोर्ट मैरिज के विकल्प को भी सोच समझ कर चुनें। अब कोर्ट मैरिज का विकल्प सोच समझ के चुनने से मतलब ये है कि आपको अपने शादी के बाद से फिनांस, परिवार को छोड़ेंगे तो आप कैसे रहेंगे, कहाँ रहेंगे, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग, लड़ाई झगड़े किस बात के लिए ज़्यादा होते हैं और, और क्या सोच विचार है, सब कुछ सोचने के बाद से, क्योंकि कल जब आप कोर्ट मैरिज करेंगे तो आपके सामने अनेक चुनौतियां भी आ सकती है। पहली चुनौती, साथ में रहेंगे तो माँ बाप बनेंगे, आपके खर्चे बढ़ेंगे, आपको अपने अब साथ में रहना है तो डे टू डे एक दूसरे के विचारों को एडजस्ट करना होगा, समझना होगा। तो उन सभी चीज़ों पे सोच विचार करें, उसके बाद से ही कोर्ट मैरिज करें। कोर्ट मैरिज तो केवल तीन घंटे या चार घंटे का काम होता है, उसके बाद से आप लीगली हस्बैंड वाइफ बन जाते हैं, लेकिन पूरी ज़िंदगी आपको साथ में रहना है। अगर आपने एक सही पार्टनर के साथ शादी नहीं किया तो संभव है कि वो तीन चार घंटे में जिसमें आपने कोर्ट मैरिज किया है वो आपके लिए भारी पड़ जाए और आपके लिए अनेक मुसीबतें भी लेकर के आए। तो इसलिए हालांकि हम लोग कोर्ट मैरिज कराते हैं, लेकिन कोर्ट मैरिज कराना ही हमारा पर्पस नहीं है। ले हमारा पर्पस है कि हम आपको एक सही मार्गदर्शन भी करें जिससे कि आप एक सही फैसला ले सकें। और जब आप विचार कर लें कि आपको कोर्ट मैरिज करना है तो सही जगह पे आप एडवाइस लें और उसके माध्यम से शादी करें।
अगर आपको हमारे पास क्वेरी करनी है तो आप double eight double zero triple four triple five पर सेवन डेज सुबह नौ बजे से शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट leadindia.law पर विजिट कर सकते हैं। हम आपको पूरी सहायता करेंगे। Thank you so much for watching this video. Thank you.